Hello everyone, last lecture में हमने डिस्कस किए थे न्यूट्रिएंट्स, टाइप्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स। दो कैटेगरी में उनको डिवाइड किया गया है, मैक्रो और माइक्रो। तो सबसे पहले जो हम डिस्कस कर रहे थे वो है मैक्रो न्यूट्रिएंट्स। मैक्रो न्यूट्रिएंट्स में हम कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स जो हैं वो डिस्कस कर चुके थे। आज के लेक्चर में जो हम डिस्कस करेंगे वो है प्रोटीन्स। तो जो थर्ड मैक्रो न्यूट्रिएंट्स है वो है प्रोटीन्स। अब प्रोटीन्स जो हैं वो ऐसे बायोलॉजिकल, अ, मॉलिक्यूल्स हैं जो कार्बन, ऑक्सीजन, अ, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन से मिलकर बने होंगे और कभी-कभी सल्फर भी उसमें होता है और फास्फोरस भी होगा। अब, अ, जो ये प्रोटीन्स हैं ये, अ, हमारी बॉडी की ग्रोथ के लिए और जो डैमेज सेल्स हैं उनके, अ, रिपेयर के लिए यूज़ किए जाते हैं। अब जो प्रो-, जो प्रोटीन्स हैं, अ, ये, अ, डैमेज जो सेल्स हैं उसकी, अ, रिपेयर के लिए यूज़ किए जाएँगे। अब ये जो प्रोटीन्स है ये बहुत लार्ज यूनिट होती हैं। इसकी जो बेसिक यूनिट होगी वो होती है अमाइनो एसिड। जैसे, अ, जो सेल होता है, सेल की सेल क्या होता है, किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का, अ, जो है स्ट्रक्चरल यूनिट होता है। कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो, अ, सेल से मिलकर बनी हुई है। सेम वे जो प्रोटीन है ये किससे मिलके बना होता है, अमाइनो एसिड का। जब प्रोटीन का ब्रेकडाउन होगा तो उससे जो रिलीज होती है स्मॉल यूनिट्स वो होती है अमाइनो एसिड। तो प्रोटीन जो है वो स्मॉल यूनिट अमाइनो एसिड से मिलके बनी है। तो अमाइनो एसिड जो है वो प्रोटीन्स का हो गया मोनोमर, और मोनोमर से मिलकर जो मॉलिक्यूल बना वो हो गया पॉलीमर, जो कि है प्रोटीन्स। तो सबसे पहले biological molecule consist of hydrogen, carbon, oxygen and nitrogen. Sometimes sulphur and phosphorus भी प्रेजेंट होते हैं, फॉस्फोरस भी प्रेजेंट होगा। जो बेसिक यूनिट होती है प्रोटीन की वो है अमाइनो एसिड। अब ये जो अमाइनो एसिड है ये हो गया मोनोमर, जो स्मॉल यूनिट है उसको हम बोलेंगे मोनोमर, और मोनोमर से मिलके बनेगा लार्ज मॉलिक्यूल जिसको हम बोलते हैं, अ, प्रोटीन्स।
अब ये जो अमाइनो एसिड है ये 20 डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, 20 अमाइनो एसिड होते हैं, सब अलग-अलग होते हैं। और ये जो 20 अमाइनो एसिड्स हैं इनसे हमारी जो बॉडी है वो बहुत सारे टाइप्स के प्रोटीन्स बनाती हैं। जैसे, अ, इंग्लिश अल्फ़ाबेट होते हैं, 26 लेटर्स होते हैं। अब उन 26 लेटर्स से बहुत सारे, अ, उन 26 लेटर्स के अलग-अलग कॉम्बिनेशन से बहुत सारे जो वर्ड्स हैं उनका फॉर्मेशन होता है। सेम वे जो 20 अमाइनो एसिड्स होते हैं तो इनको अलग-अलग कॉम्बिनेशन से अलग-अलग प्रोटीन्स जो है उनका फॉर्मेशन होता है। तो 20 डिफरेंट टाइप्स के अमाइनो एसिड होते हैं, अमाइनो एसिड। अब इन अमाइनो एसिड जो हैं वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के प्रोटीन्स जो हैं उनका फॉर्मेशन करते हैं, form different proteins, different, uh, different proteins का जो है वो फॉर्मेशन होगा। अब जो 20 अमाइनो एसिड्स हैं इनमें से जो 10 अमाइनो एसिड है वो तो हमारी बॉडी खुद सिंथेसाइज करती है। तो इनमें से जो, अ, 10 है, out of 20, 10 amino acids are synthesized in our body. तो 10 तो क्या है, बॉडी खुद सिंथेसाइज कर रही है, मतलब अगर ये डाइट में भी प्रेजेंट नहीं होगा तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि हमारी बॉडी खुद सिंथेसाइज कर रही है। लेकिन जो 10 अमाइनो एसिड है वो तो हमारी बॉडी सिंथेसाइज नहीं करती, तो उनको तो डाइट में प्रेजेंट होना बहुत ज़रूरी है और उन अमाइनो एसिड को बोलते हैं essential amino acid. Remaining 10 amino acid must be present in our diet and these amino acids and these amino acids are called essential amino acid. Essential amino acids. तो ये है प्रोटीन्स, अ, मैक्रोन्यूट्रिएंट, ये बायोलॉजिकल, अ, जो है मॉलिक्यूल है जो हाइड्रोजन, कार्बन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन से मिलके बना है। स-, कभी-कभी इसमें सल्फर भी होगा, फास्फोरस भी प्रेजेंट होगा। इसकी जो बेसिक यूनिट है वो अमाइनो एसिड है जिसको हम मोनोमर्स बोलते हैं। अब यही जो बेसिक यूनिट है ज्वाइन होकर एक लार्ज मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन करेगी जिसको क्या बोलते हैं, प्रोटीन्स। ट्वेंटी डिफरेंट के ट्वेंटी डिफरेंट अमाइनो एसिड होते हैं और ये जो 20 डिफरेंट अमाइनो एसिड है हमारी बॉडी इनसे जो है थाउजेंड ऑफ डिफरेंट प्रोटीन्स बनाती है, मतलब 1000 तक इतने अलग-अलग टाइप के वो प्रोटीन्स का फॉर्मेशन करती है आउट ऑफ 20 अमाइनो एसिड।
जो टेन अमाइनो एसिड्स हैं वो तो सिंथेसाइज्ड होते हैं हमारी बॉडी के अंदर, तो टेन तो क्या हो रहे हैं, सिंथेसाइज हो रहे हैं। अगर वो डाइट में भी प्रेजेंट नहीं है तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट होगी, लेकिन जो बाकी के टेन अमाइनो एसिड हैं वो तो डाइट के अंदर प्रेजेंट होना ज़रूरी है और इन्हीं अमाइनो एसिड्स को बोलते हैं असेंशियल अमाइनो एसिड्स। ये है बेसिक स्ट्रक्चर प्रोटीन का। नाउ नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे इसके फंक्शंस। फंक्शन ये है इसका कि ये जो है ग्रोथ करता है बॉडीज़ की, बॉडी की ग्रोथ करेगा, डैमेज सेल को रिपेयर करेगा और ये असेंशियल कंपोनेंट होते हैं एंजाइम का और हार्मोन्स का। बेसिकली जितने भी एंजाइम्स होते हैं वो प्रोटीन्स होते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा असेंशियल कंपोनेंट है एंजाइम का। और जो हार्मोन्स होते हैं, जो केमिकल्स होते हैं हमारी बॉडी के अंदर, जो कोऑर्डिनेशन प्रोवाइड कर रहे हैं बॉडी को, वो भी किसके बने होंगे, मेनली प्रोटीन्स के बने होते हैं। तो required for growth and required for growth के लिए रिक्वायरमेंट होती है और रिपेयर डैमेज सेल, जो भी सेल डैमेज हो गए हैं उनको रिपेयर कौन करेगा, प्रोटीन्स करते हैं। सेकंड असेंशियल कंपोनेंट्स है, असेंशियल कंपोनेंट होता है ये एंजाइम एंड हार्मोन्स का मेन कंपोनेंट है। जितने भी एंजाइम हैं होते हैं वो प्रोटीनीशियस होते हैं नेचर में, प्रोटीन्स के बने होंगे। और हार्मोन्स भी जो हैं वो ज-, जितने भी मैक्सिमम जो हार्मोन्स हैं वो प्रोटीनीशियस होते हैं नेचर में। तो इनका इसके दो मेन फंक्शन है, बॉडी की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा असेंशियल होता है। कोई भी सेल टिश्यू जो है बॉडी के अंदर डैमेज हो गया तो उसको रिपेयर का, उसका रिपेयरमेंट, उसको रिपेयर कौन करेगा, प्रोटीन्स करेगा। और मेन कंपोनेंट होता है एंजाइम एंड हार्मोन्स का। तो ये थे मैक्रो न्यूट्रिएंट जो हमने तीन डिस्कस किए, carbohydrate, fats and proteins. Now जो हम नेक्स्ट डिस्कस करेंगे वो है माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। अब ये जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं, हमने पहले भी लेक्चर में डिस्कस किया था कि ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं स्मॉल क्वांटिटीज़ में इनकी रिक्वायरमेंट होती है और उनको बोलते हैं माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में हमने देखा था विटामिन्स एंड मिनरल्स। तो सबसे पहले जो हम डिस्कस करेंगे वो है विटामिन्स। विटामिन्स जो होते हैं ये प्रोटेक्टिव न्यूट्रिएंट्स कहा जाता है इनको। हालांकि ये कोई एनर्जी प्रोवाइड नहीं करते, लेकिन ये प्रोटेक्टिव न्यूट्रिएंट है हमारी बॉडी की ग्रोथ के लिए, एक प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए बॉडी की विटामिन्स की रिक्वायरमेंट होती है। बहुत सारी केमिकल जो रिएक्शंस हो रही है उनमें ये पार्टिसिपेट करते हैं विटामिन्स, तो इनको बोलते हैं they are protective nutrients, they are They are protective nutrients, they do not provide energy. ये एनर्जी प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं। Take part in chemical reactions taking place in our body. हमारी बॉडी में जो केमिकल रिएक्शंस हो रही हैं उसमें ये पार्टिसिपेट करते हैं। नेक्स्ट, रिक्वायर्ड फॉर या essential for proper growth and normal, normal functioning of our body. Body के नॉर्मल फंक्शंस के लिए इसकी, अ, रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि जितने भी केमिकल रिएक्शन हमारी बॉडी के अंदर हो रहे हैं उसमें ये पार्टिसिपेट कर रहा है। अब जो फैट्स हैं ये, अ, सॉरी, ये जो विटामिन्स हैं इनको दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, वो अभी हम डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट है कैटेगरी टाइप्स। विटामिन्स जो है उनको, अ, दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है वाटर सॉल्यूबल, नेक्स्ट है फैट सॉल्यूबल। अब, अ, जो वाटर सॉल्यूबल विटामिन्स हैं उसके एग्जाम्पल हैं B, vitamin B and vitamin C. इसके एग्जाम्पल हैं विटामिन ए, डी, ई, के। ये जो विटामिन्स हैं ये फैट सॉल्यूबल हैं। अब ये जो वाटर सॉल्यूबल है, अ, विटामिन्स है ये ब्लड स्ट्रीम से एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं। ये वाले जो विटामिन्स हैं अगर ये बहुत ज़्यादा एक्सेस अमाउंट में है तो बॉडी इसको रिमूव कर देती है। बॉडी इन विटामिन्स को जो है वो स्टोर करके नहीं रखती है। एब्जॉर्ब्ड फ्रॉम ब्लड स्ट्रीम।
अगर एक्सेस अमाउंट में है, if present in excess amount, तो बॉडी क्या करती है, इनको रिमूव कर देती है। ये स्टोर होके नहीं रह सक, नहीं रखती है बॉडी। लेकिन ये जो हैं, आ, ये फैट सॉल्यूबल हैं। अगर ये बहुत ज़्यादा एक्सेस अमाउंट में है तो in the form of fat, in the form of fat ये स्टोर, बॉडी इनको स्टोर कर लेती है। तो ये थे types of vitamins, water soluble and fat soluble. Water soluble है विटामिन बी, विटामिन सी और फैट सॉल्यूबल है विटामिन ए, डी, ई के। ये जो फैट सॉल्यूबल है इनको ये फैट के फॉर्म में स्टोर हो जाते हैं और जो वाटर सॉल्यूबल है जितनी रिक्वायरमेंट है बॉडी को उतना वो यूज़ कर लेती है, बाकी अगर एक्सेस अमाउंट में है तो उसको वो रिमूव कर देती है। इसीलिए हम ये डेली हमारी डाइट में हमें इनको लेना पड़ता है। जबकि ये जो फैट सॉल्यूबल है बॉडी इनको स्टोर, फैट के फॉर्म में स्टोर करती है और जब भी रिक्वायरमेंट होती है उसको यूज़ कर लेती है। अब इनके फंक्शंस क्या होंगे? अब इनके अलग-अलग विटामिन्स के अलग-अलग फंक्शन हैं। फॉर एग्जांपल अगर विटामिन सी की बात करें, विटामिन सी जो है वो क्या कर रही है, इम्यूनिटी को डेवलप कर रही है। तो किसके लिए है वो? डेवलपमेंट ऑफ इम्यूनिटी। हमारी जो डिफेंस पावर है, हमारा जो डिफेंस मैकेनिज्म है उसको वो डेवलप कर रही है। अब जैसे विटामिन बी ट्वेल्व है तो ये क्या कर रहा है, फॉर्मेशन कर रहा है आरबीसीज का, formation of red blood cells और हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन कर रहा है। तो हमारे ब्लड के फॉर्मेशन के लिए विटामिन बी ट्वेल्व की रिक्वायरमेंट है। विटामिन डी जो है वो हमारे बोन्स एंड टीथ को स्ट्रॉन्ग कर रहा है, makes our bone, makes teeth and bones strong या हेल्दी, उनको हेल्दी या स्ट्रॉन्ग बना के रखता है। अब जैसे विटामिन ए है, विटामिन ए क्या करता है, हमारे हेयर्स, आईज, नेल्स को, स्किन को क्या करेगा, हेल्दी बनाए, बना के रखेगा। Makes our skin, hairs and eyes healthy. तो ये कुछ फंक्शंस हैं कुछ विटामिन्स के, इसीलिए हम इनको क्या बोलते हैं, प्रोटेक्टिव न्यूट्रिएंट्स बोलते हैं। ये आ, क्या हमारी जो बॉडी की ग्रोथ है या जो नॉर्मल फंक्शनिंग है बॉडी, उसके लिए ये इसकी रिक्वायरमेंट होती है। जैसे विटामिन सी है तो वो क्या कर रहा है, डेवलप कर रहा है, इम्यूनिटी को डेवलप कर रहा है। विटामिन जो बी ट्वेल्व है वो फॉर्मेशन कर रहा है आर बी सीज का, रेड ब्लड सेल्स का। विटामिन डी जो है वो हमारी टीथ को स्ट्रॉन्ग, बोन्स को स्ट्रॉन्ग बना रहा है। विटामिन ए जो है हमारी हेयर्स को, हमारी स्किन को, स्किन को, आइज़ को हेल्दी रखता है। तो ये कुछ फंक्शंस है विटामिन्स के। अब जो हम नेक्स्ट माइक्रो न्यूट्रिएंट डिस्कस करेंगे वो है मिनरल्स।
नेक्स्ट है मिनरल्स। अब जो मिनरल्स हैं ये भी, अ, प्रोटेक्टिव न्यूट्रिएंट्स हैं, प्रोटेक्टिव न्यूट्रिएंट्स हैं। अ, इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स होते हैं, इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स हैं, इनकी रिक्वायरमेंट होती है proper growth of our body, proper growth के लिए, और हमारी बॉडी को मेंटेन करता है, and maintenance of, and maintenance of proper health, maintenance of proper health. जो मिनरल्स हैं ये प्रोटेक्टिव न्यूट्रिएंट्स होते हैं, इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स होते हैं, प्रॉपर ग्रोथ और हमारी बॉडी की, हमारी बॉडी जो हेल्थ है उसके लिए ये रिक्वायर्ड होते हैं। अब ये जो मिनरल्स हैं, अब ये भी किस क्वांटिटी में रिक्वायर्ड है, इस बेसिस पे इसको भी दो कैटेगरी में डिवाइड किया है, macro minerals and micro minerals. Macro minerals and micro minerals. Again macro minerals मतलब required in large quantities, required in large quantities, और माइक्रो न्यूट्रिएंट जो हैं वो है required in small quantities. Small quantity में इसकी रिक्वायरमेंट है। इसके एग्जाम्पल हैं कैल्शियम, पोटेशियम, सोडियम। ये हो गए मैक्रो न्यूट्रिएंट्स जो बहुत ज़्यादा लार्ज क्वांटिटी में जिनकी रिक्वायरमेंट होती है। माइक्रो जो स्मॉल क्वांटिटी में रिक्वायर होती है, जैसे कोबाल्ट हो गया, फ्लोरीन हो गया, इनकी रिक्वायरमेंट जो होती है वो बहुत स्मॉल क्वांटिटी में होती है। आयोडीन, एक्सेट्रा। अब ये जो अलग-अलग मिनरल्स है ये अलग-अलग फंक्शन परफॉर्म करते हैं। जैसे कैल्शियम है तो ये फॉर्मेशन करेगा बोन्स का, टीथ का। आ, ये, आ, जो सोडियम है ये फ्लूइड, आ, मेंटेन करके रखेगा फ्लूइड को हमारी बॉडी के अंदर। आयोडीन जो है वो थायरॉक्सिन हार्मोन की सिंथेसिस के लिए ज़रूरी है। ऐसे ये सब जो है मिनरल्स वो अलग-अलग फंक्शन परफॉर्म करते हैं। जैसे कैल्शियम है, कैल्शियम क्या कर रहा है, फॉर्मेशन कर रहा है, formation of bones and, uh, teeth. Iron formation, formation of haemoglobin. Iodine जैसे आयोडीन की रिक्वायरमेंट होती है for the synthesis of, synthesis of hormone thyroxine, इसके लिए इसकी रिक्वायरमेंट होती है। सोडियम है, मेंटेन्स बॉडी फ्लूइड। तो ये जो अलग-अलग, अ, मिनरल्स हैं ये अलग-अलग फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं। कैल्शियम जो है बोन्स और टीथ का फॉर्मेशन करता है, आयरन जो है वो हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन कर रहा है। अब हीमोग्लोबिन जो है ये एक मेन, अ, पिगमेंट है जो आरबीसी के अंदर प्रेजेंट होता है, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट करता है। आयोडीन जो है वो थायरॉक्सिन के लिए, अ, जो थायराइड हार्मोन, थायराइड ग्लैंड जो हार्मोन सिक्रीट करता है थायरॉक्सिन, उसके लिए ज़रूरी है। ये कार्बोहाइड्रेट फैट मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है। सोडियम जो है हमारी बॉडी के अंदर जो फ्लूइड है उसको मेंटेन करके रखता है। तो ये है सारे, अ, जो थे ये मिनरल्स हैं। मिनरल्स जो होते हैं वो प्रोटेक्टिव न्यूट्रिएंट्स होते हैं, इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स होते हैं, हमारी प्रॉपर ग्रोथ के लिए एक हेल्दी, अ, बॉडी के लिए रिक्वायरमेंट होती है। मिनरल्स को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, macro minerals and micro minerals. ये जो है स्मॉल लार्ज क्वांटिटीज़ में रिक्वायरमेंट है और इनकी, अ, स्मॉल क्वांटिटी में रिक्वायर्ड है। ये कैल्शियम, पोटेशियम, सोडियम, आयोडीन, ये हो गए मैक्रो मिनरल्स। और माइक्रो मिनरल्स हैं अ, जैसे कोबाल्ट हो गया, फ्लोरीन हो गया, ये कुछ, अ, अ, सारे जो मिनरल्स हैं वो अलग-अलग फंक्शन करते हैं। तो ये थे सारे, अ, माइक्रो, अ, मिनरल्स। हमने माइक्रो, अ, हमने न्यूट्रिएंट्स डिस्कस किए कि न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं, फिर न्यूट्रिएंट्स को दो कैटेगरी में डिवाइड किया, मैक्रो न्यूट्रिएंट, माइक्रो। मैक्रो में हमने डिस्कस किया कि कार्बोहाइड्रेट्स क्या होते हैं, फैट्स क्या होते हैं, प्रोटीन्स क्या होते हैं।
फिर हमने माइक्रो न्यूट्रिएंट्स डिस्कस किया। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में विटामिन को डिस्कस किया, उसके टाइप्स, उसके फंक्शन डिस्कस किए। उसके बाद मिनरल्स हमने डिस्कस किया। तो आ, आज के लेक्चर में हमने जो है वो पूरा माइक्रो न्यूट्रिएंट जो है वो कंप्लीट कर लिया। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे बैलेंस डाइट क्या होती है, एडिटिव्स क्या होते हैं और फूड से रिलेटेड और कुछ आ, आगे जो बेसिक टर्म्स है वो हम डिस्कस करेंगे। Thank you.